नवल कथानू नाम अश्रू घर रावजी पटेल प्रक्राण बे लोने आ कवर पोस्ट मा नाकवानू छे सडक पर जाओ छो तो कोई साइकलिस्ट्री ने आपी देजो सत्य ने ललिताये पर बीडियू आपियूं सडक पर तो न थी जतो पर ये तो आपी देश कोई ने सत्य ना मरोड़दार अक्षरो जोतो जोतो वर्ड बहार गयो ललिता पतिना बेतरन कपड़ा दोवा बातरूम मा गयी रोगियो जमी परवारी खेतर मा सडक पर थूटा छवाया वेराई जता पेलो जन्नू बस्टेन पाचर ना वर्ड नीचे थड़ पाचर लपाई गयो हवे निराहा ते बीडिना डम लगाउशे डॉक्टरेना होठ जोईने एक दिवेस पूछे लूं तुम बीडि पीये चे नै केर बे हाथे कान्नी बूट पकड़ीने दस्शेरी हलावी आती उहं तो आ खोट केम दुनी वाला थेया चे एने सोगन पन खादा आता मैसा गरना नंदाडीने जोता वेहत ए पाडानी जेम मलका तो जन्नूनी ए बीजी बीडि हती नर्स कहती अती के जन्नू तो जुनो दर्दी छे गए मैने अमदावाद वाडिलाल होस्पिटल माथी ओपरेशन करावी ने आवेलो पेलो उस्मान मास्तर बेचार दर्डियोंने बेगा करीने पूताना ओपरेशन नी टेप समड़ावतो हतो एने आखो मचकारवाणी आदत छे, रातनी नर्स नमबर साथ ने कहती हती, पेलो उस्मान लुक्चो छे सत्याने उस्मान भाई जेव लाक्तो हतो, उस्मान शायर हतो, एनी आख मिचकारवाणी आदत सत्याने नौनतपात्र लागी हती तिवारी वाच्मेन गोफण खबे नाखी ने राम जरूखे बैठ के सबुका मुजरा देख जैसी जिनकी चाकरी वैसा उनको देथ गातो नर्सनी केबिन तरफ वाच करवा सरकी गयो ललिता कपणा धोई सुक्वी ने बहारावी आमबा नीचे सत्यने एकलो निमगन स्थिती मा बैठेलो जोई एनी पासे पहुँची क्यम कशे फरवा नथी जाऊं सत्यने एने जागरत करयो ना ललिता बैन मने आ आमबा नीचे बैसी रहवानी मजा आवेचे आ एक खेतर मा रस्ता उपर जा आमबानू व्रुक्ष चे हुँ हमेश त्याँ जेई बैस्तो राजाओ पूरी थता आमदावाद जतो रहूं त्यारे मारा बापुजी नू स्मरण पची थतूं प्रथम ए खेडूतना पुत्र छो एटले व्रुक्ष प्रिती वदारे अर्शे वदारे नहीं छे सत्य आम्र गटाने लागनी बरी नजरे जोवा लाग्यो ए समये दर्वाजाना पगतियां पर नानी नानी देड़कियो कुदा कुद करती हती एने जो इरमत मा जामी पड़ेलू गलूडियों मिठा आवाज करतूं हतूं ललितानू ध्यान एना तरप गयूं एने डचकाराथी बुलाबवानो प्रयत्न करी जोयो पण ए मुग्द प्राणी ना समझीऊं किटलू वालूँ छे ललिता ए सत्य बनी जोयों नई मने पण ए खुब गम्या छे गम्य ए उजज छे कहीने ललिता एने पकड़ी लेवा गई सत्य एकलो एकलो कहतो अतो खरू छे ए ललिता ए बुम पाड़ी ए आतो देड़का मार निकड़ीूं जो ने त्या अज उभी उभी मरेली देड़कियो गणवा मंडी आठनी संक्या थता थता मा सत्य त्रासी गयो अहमद आववानो हतो चार दिव सुपर पत्र हतो एमा तो ए गईका ल्याववानो छे एम लख्यूं अतुं सत्य एनी खूब बाट जोई रिंगना मर्चा माथी जिनवरो आउतो होय तो अने अमदा बाद वाड़ू मित्र मंड़ आवी गईूं पन ए काचियो न देखायो ये बबलो पासे मेंदीनी वाड़ मा संताई गईला काचिंडा ने सुंगी सुंगी ने खौडवानों मित्या प्रयत्न करतू टिली यूं भस्यूं ललीता ए आवी ललीता ए आवी ने एने उचकी लिदूं कैड मा थी माकी वलेली ललीता कन्याना सौंधरियने प्रक्टा भी रही एने स्मीत न करियू होत तौई चालत सत्य बेदिवस उपर मनमा एने स्मीत वती कहीने संबोध्तो हतो या घुवडे एउँ सत्य इचियूं पन पोते ओचो कहीने जेट छे हतो आ विचार्थी तेने हस्मूं आभियूं कुर्कूरियाने माथे हाथ फिरम ता ललीताय प्रश्ण करेओ वात करवानों आरम करवानी एनी आ प्रश्णरीती आकर्शक हती कैम हस्मूं पड़ियूं मारू यहूं कईूं वैचीत्रे तमें जोई गया तमें साध्यन्त सरल छो विजी बाशामा इनू एज कहूं तो तमें नरी सरल ता छो सजी सरल ता सत्यने थयूं पूताना आ साहित्य वेडा थी एने हस्मूं तो नहीं आवे एनें विशे संक्रांती करी तमें लाज काडो छो त्यारे सुन्दर लागो छो ललीता जोर थी हसी पड़ी मारो अभिप्राई तमने कटाक्स तो नथी लाग्यों ने लाजना पन प्रकार होई छे आडी लाज, उभी लाज, मुंगी लाज, चुमाली लाज सत्यने थयूं ललीता पूताने गांबीर्य थी सांबर्षे पण हवे तो एना हाथ मा थी पिलू गलूडियू पण नीचे उत्री गईूंआतू मैं कई ललीता प्यान, तमारी साथे वाद करता मैं कई वियंजनानों उप्योग नथी करयो हूं सरल नथी पण तमें सरल छो, नहीं तो हां हां बोलो, पिलू गलूडियू केटलू सरस्च छे वात बदली नाखी ने एने गलूडियाने बुचकार करया एक कद कद करतू पाचु आविव इतले वातने सांधी आ प्राणी पन के उसमझनू छे, तमें आपने आनू नाम पाड़ी शू एने पकड़ी सुवाला गलानी आसपास हलवाश फिरवा लागी वच्चे वच्चे मनुषेनो कटोर स्पर्ष बली जता ते बाल प्राणी कुणु-कुणु भसी परतू सत्य चूप तो, ललीताने समझतो हशे ए राजकूअर, सामढ़ो छो ललीताय गलूडियानी मुलायामतानू व्यसन लागीू, एम एम ते वधारे हाथ फिरवा लागी ओचिन तू एनी आंगली ए एने बचकू बर्यू ओई! किवल बेज मनुष्य सामणी शके, एटली तीनी मिठाश वातावरणमा प्रसरी गई ललीताय एने नीचे छोड़ी दिदू, सत्य चम क्यो, तमने बचकू बर्यूने एने? हा, क्या गया हता? हुँ पुस्ती हती आपने एनू नाम पाड़ी शू? नाम पाड़ू छे? सर्वदमन राखो, शकूंतलाना पूत्रन्नू नाम सर्वदमन हतू खबर छे पण क्याम न पड़ाई ये नाम? पण आब आपनू तो निर्दोस छे? कोईने क्या सतावे छे? क्याम तमने अमना ए लुच्चे बचकू न बर्यू? ने बनने हसी पड़्या थारियो खकड़ी वाड बुक्यो थाई गयो हतो जमबा न थी जाऊं? ललितायो पूच्यो आजे डॉक्टरनी महरबानी मारा पर वर्सी पड़ी हती पेट भराए गयों छे, फडो अने शिखन पूरी थी बाकी हतू ते तिवारीये उंद्यू खबड़ाव्यो डॉक्टरे तो मारा माथी पण बाग पड़ावयो सरसतू कहे छे, सूरतनी छोकरियो रसोई नी राणी ना, पावर्दी होई छे हूँ सूरती छू, मारा अपनी रसोई तमें चाकी नतिया जी एटले शू डॉक्टरनों में कहेलो अभीप्राई वजुद्वगर्णों छे ललीता हसी हूँ एम क्या कहूँ छू मने पन सरसवानगियो तैयार करता आवडे छे एम कहूँ छू ओहो, एम ने अने पस्चिमा काश मा मीट मानी आकाश मा शू जूँ जूँ छो हजी तो एके तारो उग्यो नथी नथी क्याम जूँ पेलो रहो, शुक्र ललीता सत्यना मौ भणी जोती हती जोयो विजडीना विजा तारनी उपर पिलू पक्षी उडे छे त्या हूँ छे ने ललीता ब्यान पांच मा दुर्ण मा हतो त्यार्थी एने उडखू छू अमे साथे बनेला शुक्र साथे ना, सत्यनी वाच्चीत मा अहमद नू स्मरण बढ़े गईू हतूं ना, सवथी पहला अहमद एने उडखी लावेलो ये मारो मित्र छे शुक्र ने जोई जोई ने अमे तड़ावनी पाल पर बेठा बेठा वातो करता पांचू जम्मानों समय यादावता एने ललीता ने जम्मा अंगे पूछी लिदूं ना, मारे आजे गुरुवार छे ने केडानों नास्तो करी लिदो हतो पच्छी पच्छी तो है वकिल थवाना मन्सुबा गड़तो ने हूँ सन्यासी थवानू कहेतो सन्यासी? ललीता भड़की हाँ अत्यारे ये खेडूत छे शिक्षित खेडूत आपने त्या महू ओच्छा छे एना जेवा ये तो पणी पण गयो आपने राम हजी इना एछिये सन्यासी आमर पत्र हाथ मा लई ते हाथ मो आगल लावी ने गोल गोल फिरवा लाग्यो तो हवे परण जो ललीता येना मुखभाव जोवानी इच्छा ने रोकी न शक्की हवे तो परण्या ती बी फरी थी उतलो मारे तो बीचारी आवनारी ने सत्य एकाए कटकी पड़ेओ कईकि आद आवी होई एम ललीता ना चेहरा तरप जोईली दू अने पन ललीता बेन तमे कशी चिन्ता ना कर्शो हो आव याधी कई हवे असाध्य ना थी तमारा पत्ती बेत्रण मासमा तो मारी जे महरता फरता थाई जाश सत्य आवानो टेको देवा पाचर खसे हो एनो पग ललीता ने अडि गयो साज मा बैठेलू एस्त्री शरीर भैजन्य कमपारी अनुपवी रहूं डक्टर तो कहे तमे गबराशो नही सत्यना ए वाक्यने पूर्ण विराम मले तितलिक्षणों मा तो ललीतानी उपस्तिती वार्ड मा प्रवेशी चुकी पतीना खाटला पासे खाटला उपर बैठी बैठी के तरता जूठी आने उंगुता पतीना कपाले हाथ मुंक्यो हाथ नहीं व्याकूरता दिरे दिरे उगड़ती पतीनी पांपणों पूरी उगड़ी रहे तह पहला तो ए मानी आखों मा प्रवेशी चुकी